अस्सलाम वालेकुम and welcome to my channel YummY food with SaNa. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही मज़ेदार चिकन Gravy की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। हम बनाने जा रहे हैं chicken Changezi. तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। बट रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी। तो सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। तो यहाँ मैंने लगभग साढ़े तीन सौ ग्राम के करीब चिकन लिया है। इसमें मैं ऐड करूँगी वन टीस्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हम इसमें ऐड करेंगे one teaspoon red chilli powder, half teaspoon इसमें हम ऐड करेंगे Garam masala powder, half teaspoon के करीब ही मैं इसमें ऐड करूँगी black pepper powder, half teaspoon हम इसमें ऐड करेंगे चाट मसाला, एक पिंच मैं इसमें Red food colour का ऐड करूँगी, ये स्टेप ऑप्शनल है। अब यहाँ मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगी स्वाद अनुसार। यहाँ मैंने आधा नींबू लिया है, आधे नींबू का रस हम इसमें डाल देंगे। अगर आपकी चिकन की क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप इसमें एक नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने चिकन में सारी चीज़ें डाल दी। अब इन सभी चीज़ों को मैं अच्छे तरीके से मिला लूँगी ताकि सारे मसाले चिकन पे अच्छे तरीके से लग जाए। तो चिकन को मैंने अच्छे तरीके से मिला लिया, जैसे कि आप देख सकते हैं सारा मसाला चिकन पे अच्छे तरीके से कोट हो गया। तो बस अब हम इसे रख देंगे मैरिनेट करने के लिए लगभग आधे घंटे के लिए। और जब तक चिकन मैरिनेट हो रहा है हम एक मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मसाला बनाने के लिए यहाँ मैंने एक पैन लिया है। पैन में मैंने दो टेबलस्पून के करीब oil ले लिया है। जैसे oil गर्म होगा वैसे ही मैं इसमें ऐड करूँगी प्याज। तो यहाँ मैंने दो बड़े साइज़ की प्याज ली थी जिसे मैंने ऐसे रफली चॉप कर लिया। ये हम इसमें डाल देंगे। प्याज डालने के बाद मैं इसे अच्छे से फ्राई कर लूँगी तब तक जब तक कि इसका कलर हल्का हल्का चेंज नहीं हो जाता। हमें इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, लेकिन हल्का हल्का इसका सुनहरा कलर होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए प्याज को मैंने अच्छे तरीके से फ्राई कर लिया है। बिल्कुल इसी तरीके का कलर हमें चाहिए था, ना ही ज़्यादा डार्क ना ही ज़्यादा लाइट। अब मैं इसमें ऐड करूँगी टमाटर। तो यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, ये हम इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा मैं इसमें डालूंगी नमक और यहाँ पे छः से सात मैंने काजू लिए, ये भी हम इसमें डाल देंगे। नमक डालने से टमाटर हमारे जल्दी गल जाएंगे, इसलिए मैंने इसमें डाला है। बस थोड़ा सा ही आपको डालना है। इसे डालने के बाद मैं इसे अच्छे तरीके से मिला लूँगी। फिर हम इसे मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे तब तक जब तक कि टमाटर हमारे अच्छे तरीके से गल नहीं जाते। तो ये देखिए टमाटर अब हमारे अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो गए हैं। बिल्कुल इसी तरीके से हमें इसे पकाना था। तो अब ये रेडी हो गया है। गैस के फ्लेम को मैं बंद कर दूंगी और इस मिक्सचर को हम अच्छे तरीके से ठंडा कर लेंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब हम इसे मिक्सी में डाल के इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो जो हमने चिकन मैरिनेट किया था अब हम उसे पका लेंगे। तो यहाँ मैंने पैन में तीन टेबलस्पून के करीब oil लिया है। oil जैसे गर्म होगा वैसे हम इसमें एक एक करके हमारे मैरिनेटेड चिकन के पीसेस ऐड करेंगे। गैस के फ्लेम को आपको मीडियम पे रखना है। मीडियम फ्लेम पे मैं इसे लगभग पाँच से छः मिनट या फिर तब तक जब तक कि ये एक साइड से अच्छे तरीके से पक नहीं जाता, इसमें अच्छा कलर नहीं आ जाता, तब तक हम इसे इसी तरीके से पकने के लिए छोड़ देंगे।
तो चिकन जब एक तरफ से अच्छे तरीके से फ्राई हो जाएगा तब हम इसे पलट देंगे और इसे दूसरे तरफ से भी फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे तब तक जब तक कि अच्छे तरीके से पक नहीं जाता और इसमें अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर नहीं आ जाता। तो यहाँ मैं सभी चिकन के पीसेस को पलट दूँगी और इसे तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए दोनों तरफ से मैंने चिकन के पीसेस को अच्छे तरीके से फ्राई कर लिए, ये ऑलमोस्ट पक चुके हैं। अप टू 80% तक हमने इसे पका लिया है। तो बस गैस के फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इस चिकन के पीसेस को मैं निकाल के साइड में रख दूंगी। तो चलिए अब हम इसकी Gravy तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में लगभग क्वार्टर कप के करीब oil गरम करने के लिए रख दिया है। जैसे oil गरम होगा वैसे मैं इसमें ऐड करूँगी butter. तो butter मैं इसमें दो टेबलस्पून के करीब ऐड कर रही हूँ। butter डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आता है, तो इसे ज़रूर डालिएगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ टी स्पून के करीब ज़ीरा। जैसे ही ज़ीरा लाल हो जाएगा वैसे ही मैं इसमें ऐड करूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे मैं इसमें दो टेबलस्पून भर के इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। अदरक लहसुन के पेस्ट को मैं मीडियम फ्लेम पे लगभग आधे से एक मिनट के लिए अच्छे तरीके से फ्राई कर लूँगी। तो ये देखिए अदरक लहसुन के पेस्ट को मैंने एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे अच्छे तरीके से फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें बाकी के मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें ऐड करूँगी red chilli powder one teaspoon, two teaspoon भर के हम इसमें ऐड करेंगे धनिया पाउडर, नमक मैं इसमें ऐड करूँगी स्वाद अनुसार। अब ये सभी मसालों को मैं अच्छे तरीके से मिला लूँगी और हम इसे लगभग एक से दो मिनट या फिर तब तक जब तक ये मसाले अच्छे तरीके से पक नहीं जाते, हम इसे ऐसे ही स्लो फ्लेम पे अच्छे तरीके से पका लेंगे। तो ये देखिए सभी मसालों को हमने अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ अच्छे तरीके से पका लिया है। oil भी सरफेस पे आ गया है। तो अब इस पॉइंट पे हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने प्याज, टमाटर और काजू का मसाला तैयार किया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। इसे डालने के बाद मैं इसे अच्छे तरीके से मिला लूँगी। मिलाने के बाद हम इसे स्लो फ्लेम पे कवर करके लगभग पाँच मिनट के लिए या फिर तब तक जब तक ये अच्छे तरीके से पक नहीं जाता, oil सरफेस पे नहीं आ जाता, हम इसे ऐसे ही कवर करके पका लेंगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम ढक्कन हटा के हमारा मसाला चेक कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा मसाला ऑलमोस्ट अच्छे तरीके से भुन गया है, oil भी सरफेस पे आ गया है, लेकिन हमें इसे और अच्छे से भूनना है क्योंकि जितना हम इसे अच्छे से भुनेंगे उतना ही अच्छा हमारी Gravy बनेगी। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी दही। तो यहाँ मैंने चार टेबलस्पून दही ली थी जिसे मैंने अच्छे से फेंट लिया। अब वो हम इसमें डाल देंगे। उसे डालने के बाद मैं इसे एक बार अच्छे तरीके से मिला लूँगी। अब हम इसे फिर से कवर कर देंगे और कवर करके मैं इसे स्लो फ्लेम पर और पाँच मिनट के लिए या फिर तब तक जब तक कि जो दही हमने इसमें डाला है वो भी अच्छे तरीके से पक नहीं जाती, oil सरफेस पे नहीं आ जाता, तब तक हम इसे ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए मसाले को हमने अच्छे तरीके से पका लिया है, oil सरफेस पे आ गया है। इसे हम कवर करके इसलिए पका रहे हैं क्योंकि ये मसाला बहुत ज़्यादा उछलता है, इसीलिए हम इसे कवर करके ही पका रहे हैं। तो ये देखिए अच्छे तरीके से हमारा मसाला भुन गया है। तो अब इस पॉइंट पे हम इसमें ऐड करेंगे चिकन जो हमने पहले से फ्राई करके रखा है। तो यहाँ मैं इसमें सारे चिकन के पीसेस ऐड कर दूँगी। चिकन डालने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी वन टेबलस्पून कसूरी मेथी जिसे मैंने हल्का हल्का सा भून लिया था। साथ ही में मैं इसमें ऐड करूँगी four tablespoon Amul fresh cream. अगर आपके पास घर की मलाई है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ अब मैंने सभी चीज़ें डाल दी, इसे मैं अच्छे तरीके से मिला लूँगी। जब ये अच्छे तरीके से मिल जाएगा तब इसे फिर से हम कर देंगे कवर। कवर करके मैं इसे स्लो फ्लेम पर और पाँच मिनट के लिए पकाऊँगी ताकि जो हमने चिकन डाला है वो भी अच्छे तरीके से मसाले के साथ पक जाए, चिकन में मसाले के फ्लेवर अच्छे तरीके से अब्जॉर्ब हो जाए और सभी चीज़ें अच्छे तरीके से भुन जाए। तो अब हम ढक्कन हटा के हमारी Gravy चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए Gravy हमारी अच्छे तरीके से भुन गई है, oil सरफेस पे आ गया है और जो चिकन हमने इसमें डाला था वो भी अब पूरी तरीके से कुक हो गया है। तो बस ये ऑलमोस्ट रेडी है। बस आखिर में मैं इसमें और थोड़ी सी चीज़ें ऐड करूँगी। तो यहाँ मैंने चार हरी मिर्चें लिए जिसे मैंने इसे बीच में से काट लिया है, वो हम इसमें डालेंगे। थोड़ा सा मैं इसमें डालूँगी बारीक कटा हुआ हरा धनिया। वन टीस्पून मैं इसमें ऐड करूँगी Garam masala powder और हाफ कप के करीब हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी आप अपने अकॉर्डिंग डालिएगा, जितनी पतली या गाढ़ी आपको Gravy चाहिए। तो यहाँ मैंने हाफ कप वाटर का इस्तेमाल किया है। इसे डालने के बाद मैं इसे एक बार अच्छे तरीके से मिला लूँगी। जैसे ही इसमें उबाल आने लगेगा वैसे ही हम इसे फिर से कवर कर देंगे। कवर करने के बाद मैं इसे स्लो फ्लेम पे दम पे पकने के लिए छोड़ दूँगी लगभग पाँच से छः मिनट के लिए। तो लगभग पाँच से छः मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे मैंने Gravy को अच्छे तरीके से पका लिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं oil सरफेस पे आ गया है। अब हमारी Gravy पूरी तरीके से रेडी हो गई है। जैसे कि आप देख सकते हैं चिकन भी गल चुका है और ये देखिए Gravy की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। तो बस गैस के फ्लेम को मैं कर दूँगी बंद। बंद करके हम इसे जल्दी से कर देंगे डिश आउट। तो ये देखिए हमारा मज़ेदार Chicken Changezi हो गया है रेडी। जैसे कि आपने देखा इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान था, बहुत ही सिंपल इसकी रेसिपी थी। तो आप भी मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको मेरे ये Chicken Changezi की recipe अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे channel YummyFood with SaNa को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।